फिल्म में रितिक रोशन और दिपका पदिकोन पहली बार दिखेंगे साथ में रितिक रोशन और दिपका पदिकोन की फिल्म फाइटर का फैन्स लंबे टाइम से इंतजार कर रहे हैं इसी बीच फिल्म का पहला पोस्टर आउट हो गया है और नई रिलीस डेट सामने आ गई है फाइटर के लीड स्टार रितिक रोशन ने अपने ओफीशल इंस्टाग्राम एकाउन पर एक पोस्ट शेयर किया है जिसमें फिल्म का फर्स लुक नजर आ रहा है सामने आए पोस्ट में आप देख सकते हैं कि आसमान में कई सारे फाइटर प्लेन उड़ रहे हैं साथ ही इन प्लेन के जरीए बंबारी होती हुई भी दिखाई दे रहे हैं इस पोस्ट को शेयर करते वे रितिक ने कैप्शन में लिखा है 25 जनवरी 2024 को आप से सिनमा घरों में मिलते हैं हैश्टाइग फाइटर वेल इस पोस्ट से साफ हो गया है कि ये फिल्म 2024 में रिपब्लिक डे के मौके पर सिनमा घरों में दस्तक देगी वहीं इस फिल्म की आक्टरस दिपिक अपदकोन ने भी फाइटर का फर्स पोस्टर शेयर किया है आक्टरस ने इसे अपने इस्टाग्राम एकाउन पर पोस्ट करते हुए कैप्शन में लिखा है अपनी कुरसी की सीड बिन बांद ले क्योंकि भारत की पहली एरियल आक्शन फिल्म फाइटर 25 जनवरी 2024 को रिलीज हो रही है फाइटर के इस पोस्टर को देखने के बाद फैन्स फिल्म को लेकर काफी ज्यादा एक्साइटेड है इस फिल्म में रितिक रोशन और दिपिक अपधकोन हैरत अंगेज हवाई आक्शन करते हुए दिखाई देंगे वेल ये पहला मौका होगा कि जब रितिक और दिपिका एक साथ बिग स्क्रीन पर नज़र आएंगे इस फिल्म का डिरेक्शन सिधात आनंद कर रहे हैं जिसमें रितिक और दिपिका इंडियन एर फोर्स के पाइलिट का रोल प्ले करेंगे साथ ही इस फिल्म में अनिल कपूर भी एहम केडार निभाते हुए नज़र आएंगे आपको बता दें कि इस फिल्म के अनौंस्मेंट पिछले साल रितिक रोशन के जरंद बिन पर की गई थी जिसके बाद ये फिल्म पहले 2023 में 26 जनवरी को रिलीज होने वाली थी लेकिन बाद में इसकी रिलीज डेट बदल कर 28 सितंबर 2023 कर दी गई ऐसे में अब एक बाद फिर से इसकी नई रिलीज डेट जारी की गई है जिसके मताबिद ये फिल्म अब 2024 में रिलीज होगी रिपोर्ट के मताबिद फाइटर के पहले शेडियूल की शूटिंग 15 नविंबर से शुरू होने वाली है बीरो रिपोर्ट, E24